नमस्कार, NewsClick के Daily Round-up में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं एक बार हेडलाइंस पर। बिहार चुनाव, मधुबनी पेंटिंग का भरपूर उपयोग, लेकिन कलाकारों की सुध लेने वाला कोई नहीं। कोरोना से अब तक नब्बे हजार से ज़्यादा मौतें, हर महीने बढ़ता जा रहा है प्रतिदिन मौत का आंकड़ा। संयुक्त राष्ट्र ने एक तरफा निर्णय की बढ़ती चिंताओं के बीच पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई। रेफरेंडम ने इटली की संसद में बड़े बदलावों को मंजूरी दी। आजकल बिहार में विधानसभा चुनाव है। इस दौरान नेता हर उस प्रतीक का इस्तेमाल कर रहे हैं जो लोगों को आकर्षित करे। इसी कड़ी में मिथिला या मधुबनी पेंटिंग भी शामिल है। इस चुनाव में इस कला का भरपूर इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन दुखद यह है कि किसी भी राजनीतिक दल को इस कला की समस्याओं की चिंता नहीं है। अभी बिहार चुनाव में राज्य के प्रमुख राजनीतिक चेहरे इस कला के साथ बने मास्क का प्रयोग कर रहे हैं। इसके साथ ही यह मास्क लोगों को बांटा भी जा रहा है। इस कला ने अनिवार्य मास्क पहनने के नियम को स्टाइल स्टेटमेंट में बना दिया है। मिथिला पेंटिंग से सजे मास्क 50 से 100 रुपए के बीच बिक रहे हैं, लेकिन केवल इतने से ही इस कला केवल इतने से ही इस कला का भला नहीं हो रहा। आपको बता दें कि कोरोना महामारी के कारण इस लॉकडाउन में मिथिला पेंटिंग करने वाले कर, कलाकारों को बर्बाद कर दिया है। इसके अलावा बिचौलियों का इस कला बाजार में पहले से ही सेंध लगा चुके हैं, जिस कारण कलाकारों तक उनकी कला का पूरा मेहनताना नहीं पहुंच पाता। ये बातें हमें मधुबनी पेंटिंग करने वाले कलाकारों से बातचीत के बाद पता चली। NewsClick की टीम ने मधुबनी पेंटिंग करने वाले कलाकारों से इस कला के मुख्य केंद्र कहे जाने वाले मधुबनी जिले के राटी और जितवारपुर गांव जाकर मुलाकात की। राटी गांव के भोला झा, जो कि इस कला से लंबे समय से जुड़े हुए हैं, कहते हैं, यह कला अपने आप में समृद्ध है। इस कला की सराहना करने वाले आज पूरी दुनिया में हैं। आज यह कला केवल अपने कलाकारों के कलाकारी के नाम पर जिंदा है। इसमें सरकार या नेताओं की मदद बिल्कुल भी शामिल नहीं है। वे आगे कहते हैं कि इस चुनाव और कोरोना के दौर में मिथिला कलाकारी करने वाले मास्क की मांग आ रही है, लेकिन यह बहुत कम है। कई कलाकार ऐसे भी हैं जो कोरोना महामारी के बाद से भारी आर्थिक मंदी से गुजर रहे हैं। कला को बचाने के लिए उन्हें तत्काल आर्थिक सहायता दिए जाने की जरूरत है। स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज 23 सितंबर सुबह 8 बजे जारी आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटों में कोरोना के तिरासी हजार तीन सौ सैंतालीस नए मामले दर्ज किए गए। इसके अलावा कोरोना से एक दिन में एक हजार पचासी मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच कोरोना से पीड़ित नवासी हजार सात सौ।
मरीजों को स्वस्थ भी किया जा चुका है। देश भर में अब कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर छप्पन लाख छियालीस हजार दस हो गई है। हालांकि रिकवरी रेट लगातार बढ़ोतरी हो रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में रिकवरी रेट अब बढ़कर इक्यासी दशमलव दो पाँच फीसदी हो गया है, यानी कुल संक्रमित मरीजों में से पैंतालीस लाख सतासी हजार छह सौ तेरह मरीजों को ठीक किया जा चुका है। लेकिन कोरोना से अब तक नब्बे हजार बीस मरीजों की मौत हो चुकी है। इसी के साथ देश में अब सक्रिय मामलों की संख्या घटकर नौ लाख अड़सठ हजार तीन सौ सतहत्तर हो गई। आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार अब तक छह करोड़ बासठ लाख उन्यासी हजार चार सौ बासठ सैंपल की जांच की गई, जिनमें से नौ लाख तिरपन हजार छह सौ तिरासी सैंपल की जांच बीते 24 घंटों में हुई है। जैसा हमने आपको बताया कि कोरोना से अब तक नब्बे हजार बीस मरीजों की मौत हो चुकी है। United Nations के अधिकांश सदस्य देशों के नेताओं ने सोमवार 21 सितंबर को अपने 75 स्थापना दिवस के अवसर पर आयोजित संयुक्त राष्ट्र महासभा के एक विशेष सत्र में वीडियो के जरिए चर्चा की। अधिकांश नेताओं ने बहुपक्षवाद के लिए सशक्त प्रतिबद्धता की आवश्यकता पर जोर दिया और कुछ देशों द्वारा अन्य देशों या अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर बॉस दिखाने के प्रयासों को लेकर चेतावनी दी। दुनिया के शीर्ष नेताओं की इस बैठक का थीम था the future we want, the United Nations we need. इस बैठक में बोलते हुए संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस ने कहा कि संयुक्त राष्ट्र दुनिया के अधिकांश लोगों को उम्मीद देता है। हालांकि यह उसी तरह मजबूत है जैसा कि इसके सदस्य देशों का उनके अपने विचारों और एक दूसरे के प्रति प्रतिबद्धता। उन्होंने ऐसे समय में बहुपक्षवाद की आवश्यकता पर भी जोर दिया जब दुनिया कोविड-19 महामारी और जलवायु परिवर्तन जैसे गंभीर खतरों का सामना कर रहा है। इटली में प्रमुख संवैधानिक परिवर्तन कुछ मुख्य राजनीतिक दलों द्वारा केंद्र से दूरदायी और समर्थित 20 सितंबर और 21 राष्ट्रीय जनमत संग्रह में लगभग 70% मतदान करने वालों के साथ पुष्टि की गई थी। प्रस्ताव का इटली में सभी वाम दलों ने विरोध किया था। संसद के आकार को कम करने के लिए Democratic Party, five star movement के नेतृत्व वाली सरकार का प्रस्ताव चेंबर ऑफ डिप्टी में 630 से 400 तक और 315 से 200 तक सांसदों की संख्या में कटौती करके सेनेट पहले अक्टूबर 2019 को संसद में अनुमोदित किया गया था। रिपोर्ट के अनुसार रविवार और सोमवार को आयोजित दो दिवसीय जनमत संग्रह में कुल मतदाताओं में से इक्यावन प्रतिशत ने मतदान किया। इस वर्ष मार्च के लिए मार्च के शुरू में हुए वोट किया गया था, लेकिन कोविड-19 के प्रसार के कारण इस वोट को स्थगित कर दिया गया था। NewsClick के Daily Round-up में बस इतना ही। इन सभी खबरों को और विस्तार में जानने के लिए आप जा सकते हैं NewsClick की वेबसाइट पर। हमें फॉलो कीजिए ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम पर और सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब पर। साथ ही देखिए हमारी हिंदी वेबसाइट hindi dot NewsClick dot in. देखते रहिए NewsClick. धन्यवाद।